वाइंग जब वांग जी से पूछता है क्या हम पहले भी मिल चुकी है लंजा वांग जी एकदम शौक रह जाता है वो तुरंद वाइंग का हाथ पकड़ लेता है अब और भी जाधा सीन्स वाइंग की दिमाग में चलने लगे थे एक सीन जिसमें वो कह रहा है था ये एमपर क्यों करते हो लंजा नेक सीन में वाइंग बेहोशी की हालत में था और वो वांग जी से गुसे में कह रहा था गैट लॉस्ट लंजा और आखिरकार वो वापस म्यूजिक रूम में आ गया था वांग जी ने उसका हाथ पकड़ा हुआ था लेकिन वाइंग तुरंट उसे ध ठीक हूँ लेकिन मैं घर जा रहा हूँ वांग जी टाइटली उसका हाथ पकड़ लेता है और उससे कहता है प्लीज मेरे पास रुको वहिंग उससे कहता है मैं तुम्हारा और समय बरबाद नहीं करना चाहता लंजा वहिंग को अपने सामने वही वाइट रोप्स वाला आदम दिख रहा था जिसकी आँखों में उसे अपने लिए नफरत दिख रही थी उसे नहीं पता था कि ये सब क्या हो रहा है वो वांग जी से कहता है मुझे नहीं बता लंजा कि तुम मुझे क्या एक्सपेक करते हो लेकिन मैं और कुछ नहीं चाहता ये सुनते ही वांग जी की आँखों में उसे हर्ट और पेन साफ दिख रहा था लेकिन वो नहीं समझ पा रहा था कि ऐसा क्यों है वो क्यों उसकी इतनी परवा करता है वहीं वांग जी से कहता है मुझे माफ कर दो लंजा इसलिए मैं नहीं चाहता था कि विंचिंग तुमसे बात करे क्या उसनी कुछ कहा वांग जी उससे नज़रे चुड़ाते हुए कहता है कोई बात नहीं अगर तुम यहीं चाहते हो तो तुम जा सकते हो वहीं कहता है यही अच्छा होगा लंजा और मैं वाक करके चला जाओंगा तुम्हें मुझे चोड़कर आने की कोई जरुवत नहीं वांग जी फिर हामे से रहला देता है वहीं कहता है थैंक यू फॉ टुनाइट लंजा ऐसा कहकर वो बाहर निकल जाता है लेकिन वहीं बार बार मुड़कर देख रहा था वांग जी ने दर्वाजा बंद नहीं किया था कम से कम जब तक तो नहीं जब तक वहीं उसकी नजरों से दूर नहीं चला गया वहीं घर वापस जाते वक बार बार यही सोच रहा था लंजा उसे अचानक से इतना जाना पहचाना क्यों लगने लगा है वो चलते चलते एक फॉरेस्ट की तरफ आ गया था जहां पूरी तरीके से अंदेरा था सामने से उसे कोई नजर आता है और फाइनली वो रुकता है एक वोमन वहां खड़ी होई थी जिसकी आँखें बिलकुल डाक थी उसकी स्किन बहुत पेल लग रही थी वोहिंग को लग रहा था कि वो हुमन नहीं है जैसे ही वो बोलती है वोहिंग को पूरी बॉड़ी में गुस बंस होने लगे थे वो लेड़ी उससे कहती है इतने सालों के बाद तुम्हें एक दूसरा चांस दिया गया था और तुमने उसे गवा दिया वोहिंग को समझनी आ रहा था कि ये सब हो क्या रहा है अचानक से एक हवा के छुके के साथ वो लीड़ी गायब हो जाती है अंधेरा भी गायब हो गया था वोहिंग अकेला खड़ा हुआ था और वो सोच रहा था क्या ये सब सच था दो हफते हो गए थे वोई इंग ने वांग जी को एक मैसेज तक नहीं किया था और उन दो हफ़तों में वोई इंग को अजीब से विर्ड ड्रीम्स आ रहे थे वोई इंग स्कूल क्लास में बैठा हुआ था कि तभी सिज्वी उसके पास आता है वोई इंग को याद आता है कि उसने दो हफ़ते से लंजा से बात नहीं की है और वो सिज्वी से कहता है सिज्वी क्या तुम्हारे डैड पैरेंट्स इवनिंग में आने वाले हैं सिज्वी कहता है येस टीचर वे लेकिन वो बेस्ट फादर है वोई इंग हस्ते हुए कहता है तुम भी तो बहुत अच्छे सन हो सिज्वी बलश करने लगता है अब उनकी पैरेंट्स इवनिंग की शिडवात होती है पहले लैंचरान जेंगे की मार्क्स लेने के लिए आया था उसके बाद अब जेंग्चा की बारी थी वोई इंग को पहले से ही हैड़क होने लगा था उसे पता था जेंग्चा नॉर्मल तरीके से तो उससे बात नहीं करने वाला जेंग्चा आते ही उससे कहता है तुम अपनी जॉब ठीक से नहीं कर सकते जिनलिंग को स्टूडेंट्स बुली कर रहे हैं क्या तुम्हारा उस तरफ कुछ ध्यान भी है? कुछ दिनों पहले जिनलिंग को लाइब्रेरी के पास स्टूडेंट्स मार रहे थे वो यह कहता है मुझे आज ही इस बारे में पता चला है मैं इस बात पर ध्यान दूँगा और उन स्टूडेंट्स को सबक सिखाऊंगा जिनलिंग उसे कहता है तुम कुछ भी नहीं कर सकते तुम यूजलेस हो वो यह कहता है बहुत हो रहा है अब जिनलिंग क्या तुम ये सब कहने के लिए यहां आये थे वो दोनों फिर लड़ने लगते हैं जिनलिंग उनसे कहता है अंकल क्या आप दोनों प्लीज कुछ समय के लिए शांत नहीं रह सकते काश मेरे डैड यहां होते जिनलिंग गुस्से में वहाँ से चला जाता है और वीइंग जंग्शा से भी कहता है जंग्शा प्लीज यहां से चले जाओ जंग्शा गुस्से में वहाँ से दरवाजे को जोर से मारते हुए चिलने के पीछे चला जाता है एक बार फिर वीइंग बहुत हर्ड था और सेटनली ख्लास रूम के डोर पर नौक होता है और वांग जी अंदर आता है वीइंग उसे देखकर कहता है मिस्टर लान हमेशा आप बैट टाइमिंग पर ही क्यों होते हैं लेकिन वांग जी उसे कुछ नहीं कहता वो वीइंग के सामने वाली सीट पर जाकर बैट जाता है वीइंग उसे पूछता है आप सेजु के ग्रेट्स लेने के लिए आये हैं ना वांग जी फिर कुछ नहीं कहता और हामेश सिर हिला देता है विइंग कहता है हमेशा की तरह आपका सन इस बार भी परफेक्ट है सड़नली वांग जी उसे पूछता है तुम कैसे हो विइंग कहता है ठक चुका हूँ मैं दंजा क्या तुम प्लीज ऐसे प्रिटेंड करोगे कि तुमने मेरी और जेंचा की बातें नहीं सुनी तुम आखिरकार मेरी इतनी परवा क्यों करते हो विइंग मन में सोचे लगता है आखिरकार उसे मुझसे क्या चाहिए क्या वो मुझसे सेक्स चाता है ऐसा सोचकर विइंग तुरंट अपनी सीट से खड़ा हो जाता है वो वांग जी के पास जाता है और उसके कॉलर को पकड़के अपनी तरफ खीशता है वो उसके बहुत नस्दीक था और वो वांग जी से कहता है ये सिर्फ अट्रेक्शन तो नहीं हो सकता ना मिस्टरलान आपको मुझसे क्या चाहिए वुइंग मन में सोच रहा था अगर मैं अभी उन्हें किस कर लेता हूँ तो क्या उन्हें वो मिल जाएगा जो उन्हें मुझसे चाहिए ऐसा सोच कर वो वांग जी के शर्ट के अंदर अपना हाथ ले जाता है और उसकी चेस्ट पर फहराने लगता है वो तुरंथ उसकी टाई को पकर नीचे खीशता है जिससे वांग जी के लिपस उसके लिपस के नस्दीक हूँ क्योंकि वांग जी उससे काफी लंबा था तब इवांग जी वुईंग का हाथ ताइटली पकर लेता है और उससे कहता है मैं बस चाहता हूँ कि तुम खुश रहूँ वहीं ने तुरंद वांग जी के टाई को छोड़ दिया था वो फिर से मन में सोशे लगता है लंजा की आँखों में clear desire दिख रहा है मेरे लिए लेकिन वो चाहता है कि मैं खुश रहूँ अभी भी उसे समझना मेरे लिए इतना impossible क्यों है वहीं वांग जी को छोड़ देता है और उससे कहता है तुम्हें मेरी परवा क्यों है स्कूल रूम फिर से change हो जाता है और वहीं को एक scene दिखता है जिसमें वो वांग जी से कह रहा था मैं अपने temperament को अच्छे से जानता हूँ दोसरे लोगों को परवा करने की जरूवत नहीं है वांग जी कुछ से मैं उससे कहता है वे वुश्यन वहीं ब्लिंक करता है और फिर से वो scene गायब हो गया था वो वापस से classroom में था वांग जी उसके shoulders पर हाथ रखता है और उससे पूछता है क्या हुआ वहीं वहीं कहना चाहता था मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता ये मेरे साथ क्या हो रहा है लेकिन वांग जी का touch उसे अच्छा लग रहा था वो वांग जी से कहता है लंजा मैंने अपने adopted parents की जान ली थी मैंने जंगचा की sister मेरी शीजी को भी almost मार ही दिया था मेरी वज़े से वो 10 साल से कोमा में है वो अमेरिका की एक hospital में है क्या तुम अभी भी मेरे बारे में और जाना चाहते हो लंजा क्या मैं तुम्हारी sympathy dissolve करता हूँ अब वांग जी ने वीइंग की दोनों shoulders को tightly पकर लिया था वो उसकी तरफ बढ़कर उससे कुछ पूछने ही वाला था कि तब ही डोर पर knock होता है लैंच रेंड वहां आ गया था और वो कहता है teacher way क्या मैं जिंगे के बारे में आपसे कुछ बात कर सकता हूँ वीइंग को इस वक्त बहुत गुसा आ रहा था लेकिन वो वांग जी को वहां से जाने के लिए कह देता है अगले दिन वांग जी जब अपने घर जा रहा था तो उसका सामना वेंचिंग से होता है वेंचिंग उससे कहती है मिस्टरलान मुझे वीइंग को लेकर आपसे कुछ बाते करनी है क्या हम कैफे चल सकती है वांग जी उसके साथ जाने के लिए तयार हो जाता है दोनों कैफे में बैठे होते हैं तो वेंचिंग उससे पूछती है क्या वो अब आपसे बात करता है वांग जी कहता है नहीं वो नहीं चाहता कि हमारे बीच कुछ भी हो पेंचिंग कहती है मुझे उसकी बहुत चिंता हो रही है आजकल वो रातों को ठीक से नहीं सो पाता है क्या आपकी डिनर डेट के दोरान उसके साथ कुछ हुआ था क्योंकि वो बहुत अजीब भेहिव करता है क्या उसने आपको अपने बारे में कुछ बताया वांग जी कहता है हाँ वो खुद को अपने अडॉप्टेट पैरेंट्स की डेथ का जिम्मेदार मानता है और उसकी सिस्टर हॉस्पिटल में है इसका जिम्मेदार भी वो खुद को मानता है वांग जी कहता है ये बिलकुल गलत है उसके कोई भी गलती नहीं थी मैं सही इनसान नहीं हूँ आपको ये बताने के लिए कि exactly क्या हुआ था लेकिन मैं आपको बता सकती हूँ कि उसकी कोई भी गलती नहीं रही है वांग जी कहता है मैं जानता हूँ तभी वेंचिंग की नजर पास ही मैं बैठे दो लड़कों के उपर जाती है जिसमें से एक लड़का जिसकी हाइड थोड़ी कम थी वो बिल्कुल वेंग जैसा लग रहा था वेंचिंग ये बात वांग जी को भी बताती है वांग जी जब मुर कर देखता है तो उसे मुशन्यों वहां दिखाई देता है मुशन्यों के साथ जो दूसरा लड़का था वो और कोई नहीं जिन गंगवायों था लेकिन वांग जी ये देखकर शौक था कि जिन गंगवायों वांग जी की तरफ इस तरह देख रहा है जैसे उसने वांग जी को पहचान लिया हो लेकिन कैसे अगले दिन वैंग फिर से स्कूल में था क्लासस चल रही थी अचानक से receptionist वेइंग के class में आती है और कहती है teacher way मुझे आपको interrupt करना होगा लेकिन please क्या मैं जिलनिंग को ले जा सकती हूँ वेइंग कहता है क्या हुआ receptionist कहती है जिलनिंग को घर ले जाने के लिए उसके uncle यहाँ आए हुए है वो आज school से चलती चला जाएगा जिस apartment में जंग्चा रहता था उसी apartment में लान शिचैन था शिचैन की मदद से वो इंग को जंग्चा के apartment number का पता चल जाता है लेकिन जंग्चा उसे देखकर कहता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो वो इंग कहता है जंग्चा क्या कुछ हुआ है जिचैन ठीक है ना प्लीज जंग्चा प्लीज मुझे बताओ जंग्चा गुस्से में कहता है तुम बार बार क्यों हमारी life में चले आते हो जबकि तुम already हमारे साथ कितना कुछ कर चुके हो वो इंग कहता है मुझे पता है तुम मुझे से नफरत करते हो लेकिन प्लीज मुझे एक बार बतादो कि क्या हुआ है जंग्चा कहता है शिजी की तब्या ठीक नहीं है बलकि और बिगड़ती जा रही है डॉक्टर्स का कहना है कि शैद उनके पास एक हफता ही होगा और क्या सुनना चाहते हो तुम वोई की आँखों में अचानक आ Convene लगते हैं और वो उससे कहता है उन्हें कुछ नहीं होगा जंग्चा उन्हें कुछ नहीं होगा वो बिलकुल ठीक हो जाएंगी जंग्चा वोई को धक्का देते हुए कहता है ये सब तुम्हारी गल्ती है तुम यहां कर क्या रहे हो वहीं कहता है मुझे उनकी परवा है वो मेरी भी बहन है जिंग्चा उससे कहता है मुझे तुमसे नफरत है मेरे पहरेंट्स तुम्हारी वज़े से मरे और आज जिजे की यह हालत है तुम मर क्यों नहीं जाते वहीं इतना सब हो जाने के बाद भी तुम बस ऐसे ही हम सब को छोड़ कर चले गए तुम्हें कोई परवा नहीं थी वहींग की आँखों में अब जैसे आशू आने वाले थे वो जेंग्षा से कहता है मुझे हमेशा परवा रही है मुझे हमेशा तुम सब की परवा रही है जेंग्षा जेंग्षा फिर से उसके कॉलर को पकड़ लिता है तब ही जिनलिंग वहां आता है और जेंग्षा को रोपने की कोशिच करता है वो जेंग्षा की आँखों में देख रहा था लैन शेचन उससे कहता है ये तुम क्या कर रहे हो जेंग्षा बार बार कह रहा था मुझे छोड़ दो शेचन लेकिन लैन शेचन ने उसे टाइटली पकड़ लिया था और वो वीइंग को आँखों में ही इशारा कर रहा था कि वो यहां से चला जाए वीइंग की आँखों में दर्ड था उसे लग रहा था कि उसके लिए अब कोई नहीं है उसने जेंग्षा को खो दिया है और अब वो यानली को भी खो देगा सब कुछ उसी की गलती है यही सब सोचते सोचते वो उस रूम से बाहर निकल जाता है दूसी तरफ शेचैन जेंग्षा को शान करता है और उससे कहता है चिनलिंग को तुम्हारी जरूरत है और तुम ये सब क्या कर रहे हो जेंग्षा उससे कहता है शेचैन तुमें कुछ नहीं पता है तुम यहाँ कर कह रहे हो हमारे बीच में तुम्हें बोलने का कोई हक नहीं था तुम्हें क्यों परवा है हम एक दूसरे को ठीक से जानते भी नहीं शिचैन कहता है मुझे माफ कर दो शायद मैंने अपनी बाउंडरी स्क्रोस कर दी मैं चलता हूँ शिचैन वहाँ से जाने ही लगता है लेकिन आप चिंता मत करिया आपकी सिस्टो को कुछ नहीं होगा दूसरे तरफ वहिंग का दिल पूरी तरीके से तूट गया था कैसच में उसकी शिचैन भी उसे छोड़ कर जाने वाली है उसके हाथ में वाड का बाटल थी जो उसने आदी खतम भी कर ली थी उसे नहीं समझा रहा था कि वो अब क्या करे अब तक वो इस उमीद में जी रहा था कि शायद एक दिन उसकी शिचैन ठीक हो जाएंगी वो हॉस्पिटल से बाहर आएंगी और उसके वहिंग को गले लगाएंगी लेकिन अब ये उमीद भी तूरती जा रही थी वो हींगी सब सोचते हुए ही अपने घर आ गया था कि तब ही उसका फोन बच्टा है फोन पर वेंडिंग था वेंडिंग उनसे कहता है मैंने आपको कैफे के पास से जाते हुए देखा आप बहुत अपसर दिख रहे थे आप ठीक है ना वेंग कहता है मैं ठीक हो या नहीं इससे क्या फरक बड़ता है वेंडिंग वेंडिंग कहता है आप ड्रंक है क्या मैं जीजे को बता दू वेंग कहता है बिल्कुल नहीं वैनिंग कहता है आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं. आपकी लाइफ में ऐसे लोग हुंगे जो आपको खुश रख सकेंगे. मैं और जेजे हम आपकी बहुत परवा करते हैं. हम आपको खुश देखना चाहते हैं. मैं अभी जेजे को कॉल करके सब बता देता हूं. वो यग एफ़ वो वैसे भी अपने वर्क में बिजी होगी वैनिंग कहता है तो प्लीज आप ड्रिंक करना बंद कर दीजिए मेरा ब्रेक टाइम खतम हो गया है तो मुझे वापस जॉब पर जाना होगा आप ख्याल रखना मैं फिर से आपको कॉल करूँगा वैनिंग कहता है ठीक है वैनिंग इतना जादा ड्रंक हो गया था कि वो ग्राउंड पर ही गिर जाता है और वो वाट का बॉटल भी वैनिग अपनी आँखें बंद कर लेता है वो अब सोना चाता था इस तरीके से सोना चाता था कि वो कभी न जख सके वो खुद को बहुत यूजलेस फिल कर रहा था तभी उसे जेंगशा की बाते याद आती है मुझे तुमसे नफरत है वैनिंग तुम्हें मर जाना चाहिए था वैनिंग सोचने लगता है अगर मैं कहीं चला जाऊं और कभी वापस ना आऊं क्या फिर जी जी ठीक हो जाएंगी क्या वो खुश रहेंगी क्या सब लोग खुश रहेंगे वैनिंग खुद को समालता है कैसे भी नशी में उठने की कोशिश करता है वो अपने रूम की तरफ जाही रहा होता है कि तभी कोई उसे अवास देता है वी इंग के आसपास सब कुछ ऐसे घूमने लगता है वो फिर से बेहोश होकर गिरने ही वाला होता है कि तभी कोई उसे गोद में पकड़ लेता है वो वांग जी था वांग जी उसे गोद में उठा कर अपने घर ले आया था वी इंग बेहोशी की हालत में भी इतना दर्द में दिख रहा था कि वांग जी तुरन्त उसे गले से लगा लेता है चैसे ही सिजवी देखता है कि वांग जी ने वी इंग को कैरी किया हुआ था सिजवी कहता है डैट, तीचर वी को क्या हुआ, क्या वो ठीक है? वांग जी कहता है वो ठीक हो जाएगा सिजवी कहता है डेट क्या मैं उनके लिए कुछ बना दूँ उनकी तबित कुछ ठीक नहीं लग रही वांग जी कहता है मैं उसका ख्याल रख लूंगा सिजवी तुम अपने रूम में जाओ वांग जी वॉइंग को कहरी करता है और अपने बैड रूम में ले जाता है वॉइंग अभी भी unconscious था और उसका एक हाद वांग जी की shirt पर था जो उसने tightly पकड़ लिया था वांग जी वॉइंग को अपने बैड पर लिटाता है एक सेकंड के लिए भी उसने अपनी नज़रें विइंग से नहीं हटाई थी जब शिचैन ने उसे कॉल करके बताया था कि विइंग की फिर से लड़ाई हुई है जैंक्शा के साथ वांग जी समझ गया था कि विइंग बहुत दर्द में होगा वांग जी विइंग की पास वहीं बैट जाता है और वो विइंग की ब्रीधिंग की आवाजों को ही सुन रहा था कुछ समय ऐसे ही बेच जाता है और विइंग धीरे धीरे अपनी आँखे खोलता है वो बहुत देर तक तो रूम को ही देखता रहता है और वो वांग जी की तरफ देखते हुए कहता है लंजा मैं कहा हूँ वांग जी उससे कहता है मेरे घर वीइंग उससे कहता है तुम्हारे घर तुम मुझे अपने घर लेकर आया हो और तुम्हारे बैट पर वांग जी को नहीं समझा रहा था कि वीइंग ने ऐसा क्यों कहा वीइंग अचानक से हसने लगता है और वो अपने हाथ वांग जी के नेक में डाल देता है वीइंग तुरंट उसे अपने नजदी खीश लेता है और उसे किस करने लगता है वांग जी को नहीं समझा रहा था कि अचानक से वीइंग को क्या हुआ लेकिन वो वीइंग को उसे किस करने देता है वीइंग तुरंथ अपने लेक्स से वांग जी के वेस्ट को टाइटली पकड़ लेता है वांग जी को वो पहला किस याद आ रहा था जो उसने वियंग से चुराया था फिनिक्स मौंटेन पर वो किस बहुत स्वीट था लेकिन आज वियंग का किस बिल्कुल बिटर था जिसमें ऐल्कोहॉल का टेस्ट था अब वीइंग तुरंद वांग जी के शर्ट के बटन को खोलने लगता है वो अपना हाथ वांग जी के चैस्ट पर हर जगा फैरानी लगता है लेकिन वांग जी को ये सब कुछ अजीब लग रहा था ये सब वैसा नहीं था जैसा होना चाहिए था वो तुरंद वीइंग का हाथ टाइटली पकड़ लेता है और उससे कहता है नहीं वीइंग वीइंग तुरंद वांग जी के शर्ट को शोल्डर से नीचे गिरा देता है और उसके बालों को पकड़के फिर उसे अपनी तरफ खीशता है और उससे कहता है क्यों लंजा, अब मुझे कोई फरक नहीं पड़ता, प्लीज मुझे यूस करो, मैं तुम्हारे साथ सेक्स करना चाहता हूँ वांग जी ने कितनी बार अपने सपनों में वुईंग को इस तरह इमेजन किया था, लेकिन ये सब कुछ उसे गलत लग रहा था, वो फिर उसका हाथ पकड़ते हूए कहता है, नहीं वुईंग अपने लेक्स और भी टाइटली उसके वेस्ट पर पकड़ लेता है, और उससे कहता है, क्यूँ, तुम यही सब तो शाहते थे ना लंचा, तुम मेरे साथ सोना चाहते थे ना, तो प्लीज, आज मुझे यूस करो, मेरी जिन्दकी में वैसे भी अब कुछ नहीं वुईंग को चाहता था, हमेशा से, लेकिन इस तरह नहीं, वो वुईंग से कहता है, वुईंग तुम बैटर डिजर्व करते हो, अचानक से वुईंग की आँखों से आसु आने लगते हैं, और वो उससे कहता है, नहीं लंजा, नहीं, मैं बिलकुल भी बैटर डिजर्व वुईंग जी उसकी आसुओं को पोशने लगता है, वुईंग उससे कहता है, तुम मेरी इतनी परवा क्यों करते हो, वुईंग जी मन में सोच रहाता, क्योंकि मैं तुम से प्यार करता हूँ, हमेशा, शुरुआस से, सिर्फ और सिर्फ तुम से प्यार करता आया हूँ, प अपना दिल उसके लिए खोल कर रख देना चाहता था और उसे ये विश्वास दिलाना चाहता था कि वो भी प्यार डिजर्फ करता है लेकिन वांग जी ये कुछ नहीं कह पाता क्योंकि वो खुद को एक कावड समझ रहा था वो वहिंग को गले से लगा लेता है वांग जी ने उसे टाइटली पकड़ा हुआ था वहिंग बस रोई जा रहा था वहिंग उससे कहता है मैं क्या करू लंजा मैं क्या करूँ मैंने सब कुछ बरबाद कर दिया मैं ये कभी भी नहीं चाहता था ओकी गाईस आज का पार्ट यहीं कतम करते हैं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा थैंक यू फॉर वाचिंग बाबाई